बच्चों के अंदर अचानक पेट दर्द होना और कारण और तेखभाल किस तरीके से बच्चों के अंदर एक तरीके से पेट दर्द का कारण बनता है और क्यों होता है यह पेट दर्द और इसका सही इलाज क्या है आज के वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे तो साथियों नमस्कार मेरा नाम है जीवन और आप देख रहें God Farming Care तो आज के इस वीडियो के अंदर हम देखने जा रहे हैं कि छोटे जो पसु है उसके अंदर किचाओ, ऐसीडोसिस, अलकोडोसिस, पेट के समंधी बहुत सारे बिमारिया आपको देखने को मिलेगी तो इस तरीके से यहाँ पे देख सकते आप वीडियो के अंदर एक छोटा पशू इसका उम्र तीन साड़े तीन मैना है मैंने इसको चेक किया था कि कहीं इसे ऐसीडोसिस या ग्यास अपरा ऐसा कुछ तो नहीं है तो देखने के बाद मुझे पता चला कि इसको इस तरीके से कोई भी बीमारी इसको नहीं है देख सकते आप वीडियो के अंदर पेट के नीचे आप यहाँ पे चेक कर सकते इसको कि इसको ऐसी डोसिस है या फिर ग्यास ऐसी कुछ समझ्या है यह अपने पूछ खोबी अलग तरीके से घुमा रहा था मुडा रहा था तो मैंने इसको चेक कर लिया यह इसको तक्रीबन रात को बारा साड़े बारा बजे यह सब हो रहा था तो मैंने अचानक ध्यान गया तो मैंने देखा कि इसको क्या ट्रीट्मेंट करें अभी आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं यह किस तरीके से अपने पूरे सरीर को एक तरीके से खीच खीचता हुआ आपको दिखाए देगा यहां पर देख सकते हैं खीचतान एक तरीके से कर रहा हैं तो इसको कौन सा हम इलाच कर सकते हैं और कौन सी दवाई आपको देनी हैं बढ़ते हैं इलाच की तरफ पूरा कपूरा आपको बताना चाहूंगा कि मैंने इस बच्चे को एक्स्प्लोर करने के बाद यह डिसिज आपको सबसे पहले देखना है कि मैंने यह डिसाइट कराय कि इसको फेट दर्द की ही बीमारी है इसके अलावा इसको नहीं इसी मार्केट को ओकम कद्रत आप work जाएंगे तो अमों मार्केट English disrupt के अंदर आपको complex नाम की एक दवाई मिलेंगी। एक टाबलेट मिलेगी। तो आपको क्या करना है। छोटा पसु हैं तो उसको देना है, आधी है गोली करना है। अगर बड़ा पसु है, तो उसको एक गोली देना है। उसके बाद जो नेक्स टैबलेट आपको पसु को खिलानी है वो टैबलेट है कॉली बॉन डीवी ये टैबलेट पेट दर्द के लिए काफी अच्छी साबित होती है आप मेडिकल सौप पे जाएंगे तो आपको आपको आपनी से मिल जाएगे तो दोस्तों आपका वीडियो यही तक था मिलते हैं अगले वीडियो में और आपको अगला पार्ट टू भी वीडियो बना के आपके सामने पैस करेंगे कि यह बच्चा सही में ठीक हुआ कि नहीं थैंक्यू सो मच